बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to our channel aspirant. My name is Mubashir Zarif और आज की इस वीडियो के अंदर हम exercise 11.1 के क्वेश्चन नंबर 5 को डिस्कस करने जा रहे हैं। उससे प्रीवियस जितने भी क्वेश्चन थे हम प्रीवियस में कवर कर चुके हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर और आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की स्टेटमेंट की तरफ। तो अगर हम क्वेश्चन नंबर 5 की स्टेटमेंट को पढ़ें तो लिखा हुआ है कि the angle of depression of a boat is 65.7 metre. Mean एक बोट से एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है। अब एंगल ऑफ डिप्रेशन और एंगल ऑफ एलिवेशन को पिछले क्वेश्चन के अंदर मैंने डिटेल में समझाया था, फिर भी आपको बेसिक बता देता हूँ कि एंगल ऑफ डिप्रेशन मतलब क्या होता है कि एक पुल के ऊपर आप खड़े हैं, जब पुल से आप खड़े होकर नीचे दरिया के अंदर क्वेश्चन देख रहे हैं तो उसको बोला जाता है angle of depression of a boat. जो एंगल ऑफ डिप्रेशन यानी ऑब्जर्वर जिस चीज़ को ऑब्जर्व कर रहा हुआ है वो बोट को ऑब्जर्व कर रहा है, यानी पानी के अंदर बोट है उसको ऑब्जर्व कर रहा है। 65 metre away from base of cliff, यानी बोट के दरमियान और क्लिफ के दरमियान डिस्टेंस 65.7 मीटर है। अब क्लिफ बेसिकली होता क्या है? क्लिफ मतलब कि पानी के जो अंदर छोटी छोटी पहाड़ियाँ होती हैं, ठीक है, उनको बोलता है क्लिफ, ठीक है। How high is a cliff, ठीक है। अब क्लिफ की हाइट कितनी है, तो बेसिकली मैं बात करूँ तो क्लिफ बोला जाता है पहाड़ी को, ठीक है। पानी के अंदर जो पहाड़ी होती है उसको बोला जाता है क्लिफ। तो ये पानी के अंदर एक पहाड़ी है जिसको बोला जा रहा है क्लिफ, ठीक है। और यहाँ पे एक बोट है, ठीक है। अब इस बोट को ऑब्जर्वर मेजर कर रहा है, ठीक है। अब इस बोट को ऑब्जर्वर मेजर कर रहे हैं तो यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर ली है। अब ये क्लिफ को मैं बोल देता हूँ कि ये ए पॉइंट है इसका, बोर्ड को मैं बी बोल देता हूँ और इस पॉइंट को मैं सी बोल देता हूँ। अब क्वेश्चन की स्टेटमेंट में लिखा होता है कि boat is 65.7 metre from the base of cliff, यानी इन दोनों के दरमियान डिस्टेंस कितना है 65.7 metre from the base of cliff, यानी इसकी बेस पे, ठीक है। उसके बाद फर्दर बात करूँ तो how high is the cliff, हमने हाइट ऑफ the Cliff को फाइंड करना है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो मेरे पास एंगल भी गिवन है, क्लिफ is 28.9 degree, यानी एंगल कितना गिवन है 28.9 डिग्री, ठीक है। तो अब हमने हाइट फाइंड करनी है तो एक ऐसा फार्मूला देखेंगे जिसके अंदर हाइट भी आ रहा हो और बेस भी आ रही हो, ठीक है। तो अगर हम देखें तो हमारे पास फार्मूला बनता है टेन का। टेन का क्या फार्मूला आता है कि tan theta is equal to perpendicular over base. अब जहन में क्वेश्चन आता है कि हमने साइन का फार्मूला क्यों नहीं यूज़ किया, तो साइन का फार्मूला हमने इसलिए यूज़ नहीं किया क्योंकि हमें हाई पार्ट यूज़ नहीं चाहिए। जब हमें हाई पार्ट यूज़ चाहिए होता तो हम कॉस का या साइन का फार्मूला यूज़ करते। अब हमें परपेंडिकुलर चाहिए। परपेंडिकुलर दो फार्मूले में आता है, साइन के फार्मूले में आता है और टेन के फार्मूले में आता है। अगर हम साइन के फार्मूले में देखें तो साइन का फार्मूला आता है परपेंडिकुलर ओवर हाईपोटेन्यूज। हमें ना परपेंडिकुलर पता है ना हाइपोटेन्यूज पता है, तो जैसे हमने टेन को यूज़ किया क्योंकि टेन के अंदर हमें एक साइड तो नॉन है, लेकिन अगर हम साइन की बात करें उसके अंदर दोनों के दोनों साइड हमें अननोन है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर हमारे पास आ रही है height of cliff divided by base कितनी है 65.7 मीटर, और टेन थीटा कितना था 28.9 degree. So height is equal to 65.7 multiply tan of 28.9 degree. अब इन दोनों को मैं जो है वो मल्टीप्लाई करके देखता हूँ मेरे पास कितना आंसर आता है। तो जब मैं दोनों को मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास आ जाएगा 36.3 मीटर। अब 36.3 आ गया। अगर हम देखें तो यहाँ पे जो यूनिट यूज़ हुआ था वो मीटर का यूज़ हो रहा था, तो हमारे पास हाइट कितनी आ जाएगी 36.3 मीटर। तो I hope so कि क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। तो उसके बाद हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ, from the top of cliff.
अब लिखा हुआ क्वेश्चन के अंदर, तो अगर हम क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ देखें
तो क्लिफ का मतलब होता है कि पानी के अंदर बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ, उनको बोला जाता है क्लिफ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ एक पहाड़ी, ठीक है। तो मेरे पास let's suppose ये एक क्लिफ आ गया, पहाड़ी। उसके बाद लिखा हुआ है कि 52 मीटर हाइट। अब इसकी हाइट कितनी है 52 metre. Angle of depression mean angle downward बनता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पॉइंट ड्रा कर लेता हूँ जिसकी रिस्पेक्ट से हमें समझ आएगी कि पॉइंट डाउनवर्ड बन रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर फर्दर बात की जाए ऑफ टू शिप, जो हमारे पास एंगल बन रहा है वो टू शिप के साथ बन रहा है। तो मैं यहाँ पे दो छोटी छोटी किश्तियों कह देता हूँ कि ये एक किश्ती है पॉइंट ए और ये बी दूसरा पॉइंट है, जो दूसरी किश्ती है, तो इसको मैं ए का नाम देता हूँ, इसको बी का नाम देता हूँ। तो इसको मैं लिख देता हूँ ship B and ship A, ठीक है। उसके बाद अगर फर्दर बात की जाए तो हमारे पास लिखा हुआ है कि 36 डिग्री एंड 24 डिग्री एक का एंगल बन रहा है जो एंगल ऑफ डिप्रेशन आप मेजर कर रहे हो। अब एंगल ऑफ डिप्रेशन का मतलब क्या होता है कि मैं let's suppose यहाँ पे खड़ा होकर कैमरे की तरफ देख रहा हूँ तो ये मेरे पास एंगल जो ऑब्जर्वर से बन रहा है। अब मैं यहाँ पे खड़ा होकर नीचे देखूंगा तो यहाँ से जो एंगल नीचे बन रहा है। उसके बाद मैं यहाँ के खड़ा होकर उधर देखूंगा तो वो एंगल हमारा, ठीक है। अब आप खड़े थे टॉप पे, टॉप से एंगल क्या बन रहा है, एक शिप के साथ 36 डिग्री, दूसरे के साथ 24 डिग्री। लेकिन कंफ्यूजन क्या आती है, अब हमारे पास ज़हन में क्वेश्चन आता है कि 36 डिग्री या 24 डिग्री, अगर 36 डिग्री है वो शिप ए के साथ बन रहा है, शिप बी के साथ बन रहा है, ये लिखा हुआ नहीं है। तो आपने एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो भी छोटा एंगल होता है वो हमेशा दूर बनता है और जो बड़ा एंगल होता है हमेशा करीब बनता है। Let's suppose मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो ये 90 डिग्री एंगल है तो ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। अगर मैं बिल्कुल नीचे देखूंगा तो ये 85 हो जाएगा, लेकिन अगर मैं दूर देखूंगा तो वो 0 डिग्री बन रहा होगा, कुछ इस तरह बन रहा होगा, ठीक है। यानी जितना छोटा एंगल है तो वो उतना दूर बनता है। तो जो छोटा एंगल है वो 24 है, ये दूर बन रहा होगा। मीन शिप बी के साथ कौन सा एंगल बन रहा है, 24 डिग्री वाला। तो ये मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। और शिप ए के साथ छोटा वाला एंगल जो है वो शिप बी के साथ बन रहा था और बड़े वाला एंगल शिप ए के साथ बन रहा है। अब इसका जहन में रखने का तरीका क्या है कि जो भी छोटा एंगल होगा वो लाइन के करीब होगा, जो भी बड़ा एंगल होगा वो लाइन के करीब होगा और जो छोटा एंगल होगा वो लाइन से दूर होगा। तो 24 डिग्री जो है वो लाइन से दूर होगा। तो मैं इसको फर्दर कर लेता हूँ।
तो अगर बात करूँ तो मैंने आपको बताया था कि जो छोटा एंगल होता है वो लाइन के दूर, तो बेसिकली अभी मैंने आपको समझाया कि जो छोटा एंगल होगा वो लाइन के दूर होगा। तो छोटा एंगल कितना बन रहा है 24 डिग्री, तो यहाँ पे एंगल बन रहा होगा 24 डिग्री का और यहाँ पे बन रहा होगा 36 डिग्री का, ठीक है। तो I hope so ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। तो अब मैं इसको लेबल कर लेता हूँ, ठीक है। अब मैं इस पॉइंट को कह देता हूँ ये ए है, इसको मैं कह देता हूँ ये एम है, ठीक है। इसको मैंने बी कह, सॉरी इस पॉइंट को मैं एल कह देता हूँ, इस पॉइंट को। तो बेसिकली इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। अब इसको मैं फर्दर आसानी के लिए सॉल्व करने के लिए मैं जो हमने class 10th में चैप्टर नंबर 7 पढ़ा था उसके मुताबिक मैं सॉल्व कर लेता हूँ। तो अगर बात की जाए तो इस डायग्राम से मेरे पास दो एंगल बन रहे हैं, ठीक है, दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रही है। अगर मैं बात करूँ तो मैं यहाँ पर ड्रा कर लेता हूँ, तो इस डायग्राम को मैं फर्दर लेबल कर लेता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली अगर फर्दर स्टेटमेंट पढ़ा जाए तो एक बार फिर पढ़ लेता हूँ। तो from the top of cliff 52 metre height, तो हमारे पास क्लिफ की हाइट कितनी थी 52 metre and angle of depression of two ship due to 36 and 24। तो एक शिप के साथ 36 एंगल बन रहा था, दूसरे के साथ 24 बन रहा था। Find the distance between ship, तो हमने इन दोनों शिप के दरमियान डिस्टेंस फाइंड करना है। तो इन दोनों शिप के दरमियान डिस्टेंस इसको मैं ए का नाम देता हूँ और यहाँ से लेकर यहाँ तक जो डिस्टेंस उसको मैं बी का नाम देता हूँ। तो ये टोटल क्या बन जाएगा ए प्लस बी, ठीक है। तो ये I hope so की चीज़ आपको समझ आ गई होगी। तो अगर हम फर्दर करें तो मैं class 10 के अंदर हमने चैप्टर नंबर 7 पढ़ा था उस तरह कर लेते हैं। तो हमारे पास इसके अंदर हमें पता चल रहा है कि दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रही हैं, एक बन रही है LBM, दूसरी बन रही है LAM। तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। तो पहले मैं L छोटी वाली को ड्रॉ कर लेता हूँ जो क्या थी LAM, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक छोटी right angle triangle draw कर लेता हूँ। अब जो छोटे के लिए एंगल कितना बन रहा था 36 डिग्री, ठीक है, और हमारे पास हाइट दोनों में सेम है 52 मीटर, और यहाँ पे बेस हमारे पास क्या आ रही थी B, ठीक है। इसका नाम क्या था A, इसका नाम था L और इसका नाम था M, ठीक है। तो हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल बन गई ALM, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब इस क्वेश्चन में देखा जाए तो हमने क्या फाइंड किया था डिस्टेंस, डिस्टेंस मीन बेस आ रही है, तो हम यहाँ से बेस को फाइंड कर लेते हैं। तो हमने वो फॉर्मूला लगाना है जिसके अंदर बेस आ रही हो। तो हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है कि tan theta is equal to perpendicular over base. तो इस फॉर्मूले को इम्प्लीमेंट कर लेते हैं। जब इस फॉर्मूले को इम्प्लीमेंट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा tan 36 degree, tan 36 degree is equal to perpendicular की वैल्यू 52 है और बेस हमें फाइंड करनी है जिसको नाम b है। तो b is equal to 52 divided by tan 36 degree आ जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास b की वैल्यू आ जाएगी।
तो जब हम बी की वैल्यू को लेट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 71.6 मीटर। तो ये हमने एक ट्राइंगल को सॉल्व कर ली है जिससे हमारे पास 71.6 मीटर आ गया। लेकिन क्वेश्चन की स्टेटमेंट में लिखा था कि फाइंड डिस्टेंस बिटवीन शिप, तो डिस्टेंस बिटवीन शिप हमारे पास क्या पॉइंट आ रहा है ए, तो हमने फाइंड करना था ए। एक ट्राइंगल हमने सॉल्व कर ली, अब हम दूसरी वाले ट्राइंगल को सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं दूसरी ट्राइंगल को ड्रॉ करने जा रहा हूँ। अब दूसरी ट्राइंगल की बात कीजिए तो हमारे पास पॉइंट था बी, एल और एम। तो हमने राइट एंगल ट्राइंगल दूसरी वाली ड्रॉ कर ली, बी, एल और एम। तो अगर बेस की बात की तो इस पूरे के अंदर क्या था ए प्लस बी, एंगल कितना था 24 डिग्री और हाइट आ थी 52 मीटर। ठीक है, अब इसको फर्दर सॉल्व करते हैं। तो जब फर्दर सॉल्व करेंगे तो इसके अंदर फर्दर टेन वाला फॉर्मूला लगेगा, यानी tan theta is equal to perpendicular divided by base. तो अब हमारे पास वैल्यू पुट कर लेते हैं, तो परपेंडिकुलर वैल्यू 52 है और बेस की ए प्लस बी आ रही है। अब थीटा हमारे पास कितना था 24 degree, 52 divided by A plus B, ये हमारे पास आ गया। अब हमने ए प्लस बी हमारे पास अननोन है तो A plus B is equal to 52 divided by 24 आ जाएगा। ठीक है, तो अगर मैं 52 डिवाइडेड बाई 24 करूँ, अब मेरे पास ए प्लस बी अननोन है तो मेरे पास आ जाएगा 52 डिवाइडेड बाई tan of 24 degree. अब इसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके आंसर देख लेते हैं हमारे पास कितना आ रहा है। तो जब ए प्लस बी को, तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 116.24। तो जब हम इन दोनों को डिवाइड कर लेंगे तो a plus b is equal to 116.8 degree ये आ गया। लेकिन हमें a calculate करना था, तो पिछली इक्वेशन में हमने b की वैल्यू कैलकुलेट की थी, b is equal to 71.6 metre. तो मैं यहाँ पे b की वैल्यू पुट कर लूँगा, तो a is equal to 71.6 metre, 116.8 metre. तो 71.6 यहाँ पे प्लस में तो जाके क्या हो जाएगा माइनस में। तो जब हम दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारे पास एक आंसर आ जाएगा। जब दोनों को सब्ट्रैक्ट किया तो हमारे पास कितना बच रहा है 45.2 मीटर। तो कैलकुलेटर पे जब हमने किया तो 45.2 मीटर हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। तो बेसिकली ये था क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 6 जो कि आज की वीडियो में हम डिस्कस किए। तो इन 7 और 8 को डील करेंगे। तो उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। उसके अलावा इस क्वेश्चन के अंदर कोई भी आपको क्वेश्चन आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या हमसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी मौजूद है और हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी मौजूद है। तो मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट पार्ट में, तब तक अल्लाह निगहबान।